देखिए, इस वक्त की बड़ी खबर राजधानी पटना से है, जहां Chirag Paswan के कृष्णापुरी कार्यालय पर BJP के प्रदेश अध्यक्ष J P Nadda पहुंचे हैं। देखिए, बड़ी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। लोक आस्था के महापर्व छठ के तीसरे दिन J P Nadda बिहार में थे और गंगा घाट पर जहां छठ का पूजा किया जाता है वहां पर भी J P Nadda गए हुए थे और वहां से Chirag Paswan के आवास पर उनके पूरे परिवार से मिलने पहुंचे। और ना सिर्फ J P Nadda हैं बल्कि बिहार के उप मुख्यमंत्री सम्राट चौधरी विजय सिन्हा भी उनके साथ में हैं। तो वहीं देखिए, बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और राजस्व भूमि सुधार मंत्री दिलीप जायसवाल भी उनके साथ है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। देखिए, छठ के अवसर पर J P Nadda इस बार बिहार में है और आपको मालूम है कि J P Nadda आज जो तीसरा दिन है छठ के अवसर और बिहार में है, तो जाहिर सी बात है Chirag Paswan ने भी कहा कि छठ के अवसर पर तो छठ व्रतियों से मुलाकात हुई, लेकिन राजनीति मुद्दों पर भी चर्चा हुई है। देखिए, छठ का जो महत्व है वह बिहार के लोगों के लिए है और बिहारी जहां पर भी हैं, पूरे देश में, विदेश में, कहीं भी, भारत में या फिर भारत से बाहर किसी दूसरे देश में, वहां पर छठ जरूर करते हैं। और J P Nadda जो है इस खास पर्व पर, इस खास मौके पर जो है इस बार बिहार में थे और पटना के घाट पर जो है J P Nadda गए, वहां पर भी उन्होंने देखा कि किस तरीके से जो है यहाँ छठ मनाया जाता है। जो पूरे देश में राजधानी पटना के छठ घाट की चर्चा होती है, तो J P Nadda इस खास मौके पर थे, इस खास पर्व पर। और Chirag Paswan के आवास पर भी J P Nadda गए। देखिए, कृष्णापुरी जो उनका कार्यालय है वहां पर गए थे। हालांकि J P Nadda के साथ में सम्राट चौधरी थे, विजय सिन्हा थे, दिलीप जायसवाल बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष और भी कई भाजपा के बड़े नेता वहां पे मौजूद थे। हालांकि छठव्रतियों से मुलाकात किए J P Nadda, हालचाल भी पूछा। देखिए, बिहार में जो है छठ को लेकर एक आस्था है, आस्था वाला पर्व माना जाता है, लोक आस्था का महापर्व है और आज उसका तीसरा दिन है जहां पर J P Nadda बिहार दौरे पर आए हैं और पटना के छठ घाट के साथ साथ Chirag Paswan के भी आवास पर मुलाकात करने गए। उनके पूरे परिवार से जो है वह मुलाकात भी की। तस्वीरें जो है अब सोशल मीडिया पर सामने आई है। बहरहाल आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Bihar Ek Soch आप देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।